पटाय तीस सेकेंड में खबर डाउनोड कीजिए तक आप अकसर लोग अपने मुबाइल में कुछ इस तरह मगन हो जाते हैं कि दीन दुनिया को ही भूल जाते हैं भूल ये भी जाते हैं कि वो सलक पर चल रहे हैं या रेलवे स्टेशन पर और कभी कभी मुबाइल फोन से हमेशा चिपके रहने वाली आदत भारी पड़ जाती है दिल्ली के एक शक्स के साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ जैसा कि आप इस CCTV में देख सकते हैं कि एक शक्स अपने मुबाइल को देखने में इतना खोया हुआ था कि उसे पता ही नहीं लगा कि वो अपने घर में नहीं बलकि मेटरो इस्टेशन पर है और अचानक अपने फोन में देखते ही देखते मेटरो ट्रैक पर जा गिरा ट्रैक पर गिरने की वज़े से शक्स के घुटने में इतनी जोड से चोट लगी कि उससे खड़ा भी नहीं हुगा जा रहा था जैसा कि आप इस CCTV में देख सकते हैं कि मेट्रों ट्रैक पर गिरा शक्स बार-बार उठने की कोशिश तो कर रहा है पर उठने ही पा रहा इतिपाक से घटना के दौरान CISF की QRTT मेट्रो इस्टेशन पर गश्ट कर रही थी इस शक्स को ट्रैक पर गिरा देख पहले तो CISF के जबानों ने उसे उठने के लिए कहा लेकिन जब देखा कि ये आदमी कोशिश के बावजूद उठ नहीं पा रहा तब ही CISF का एक जबान इस शक्स की मदद के लिए प्रैक पर पूर पड़ा और इस आदमी को उठा कर प्लैट्पॉर्म पर चड़ाया वरना अगर कुछ सेकंड की देरी होती तो कहीं न कहीं मेट्रो की चपेट में आने से यात्री की जान भी जा सकती थी बता दें कि ये घटना दिल्ली के शहादरा मेट्रो इस्केशन के प्लैटफॉर्म की है जो शुकरवार की रात करीब आठ बच कर तैंतालीस मिनट पर हुई थी जानकारी के लिए आपको बता दें कि मेट्रो ट्रैक पर गिरने वाले शक्स का नाम शैलेंदर बताया जा रहा है तो वहीं शक्स को बचाने वाले CISF के जबान का नाम रोतास है जो CISF में कॉंस्टेबल के पर पर तैनात है तो इस हाथसे से हमें ये सीख मिलती है कि मोबाइल से हमेशा चिपके रहने की आदत हमारे लिए बड़ी मुसीबत भी बन सकती है इसलिए हमेशा खत्वे वाली जगा खासकर सड़क पर चलते हुए और रेलवे ट्रैक के आसपास मोबाइल का इस्तमाल करने से बचे क्योंक झाल